गई योजनाएँ होती हैं, कल्याणकारी वेलफेयर योजनाएँ होती हैं का प्रदर्शन नीति क्रिया के सभी चरणों में उनका जागरूकता और सक्रिय भागीदारी के अभाव में कारण इतना प्रभावी नहीं है, चर्चा करें। जब भी कोई सरकार बनती है तो सरकार जो है देश के विकास करने के लिए ये चाहती है कि कमजोर वर्गों का कल्याण हो। कल्याण करने के लिए मैक्सिमम टाइम देखा जाए तो इंडिया इन योजनाओं में, कार्यक्रम में ही उलझ के पड़ा हुआ है। समृद्धि की बात तो बहुत दूर की बात है। तो समय समय पर सरकार जो है इन चीज़ों को योजनाओं के माध्यम से जमीनी स्तर पहुंचाने के लिए कार्यक्रम और या फिर विकासकारी योजना चलाती है। लेकिन प्रशासनिक जो ढांचा है वहाँ नीतिगत तरीके से चीज़ें ना होने के कारण लोग अपने अधिकारों के प्रति, अपने दायित्व के प्रति अवेयर ना होने के कारण, ये दोनों ही तरफ से क्या इसने क्वेश्चन पूछा गया है कि दोनों ही तरफ से समस्या पैदा होने के कारण इसका जो रिजल्ट आना चाहिए था वो नहीं आ पा रहा है। अब ये प्रश्न बन जाता है कि समाज भी वहाँ अवेयर नहीं है और प्रशासनिक जो योजना तंत्र है वो कमजोर है, तो जो यहाँ से माल पहुँच रहा है ये भी कमजोर है, जो इनको चाहिए इनको भी जानकारी नहीं है। तो इससे क्या हो रहा है, जो एक ड्रीम है भारत का, जो एम है भारत का, जो सपना है भारत का कि हमें कहाँ जाना है, कैसे करना है, तो वो सपना पूरा नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ ये पूछा गया आपसे, जो वेलफेयर स्कीम्स होती हैं वो गरीब कमजोर वर्गों के लिए होती हैं, कल्याणकारी योजनाएं, सभी चरणों में उनकी जागरूकता लिखा है, सभी चरणों में। अब ये प्रश्न पूछता है कि आपसे क्या करना पड़ेगा। अगर नॉर्मली बेसिस से कहा जाए तो यहाँ किसके बारे में बात कर रहा है, कल्याणकारी योजनाओं के बारे में बात कर रहा है, ना कि वो कमजोर वर्गों के सापेक्ष में बात कर रहा है। हम कीवर्ड को अगर जब तक नहीं ढूंढ पाएंगे प्रश्न को करने का स्ट्रक्चर नहीं समझ पाते हैं, है ना। तो यहाँ से प्रदर्शन नीति क्रिया के सभी चरणों में उनकी जागरूकता की कमी और सक्रिय भागीदारी की कमी, तो यहाँ उसने डिपेंड कर दिया कि यहाँ कमजोर वर्गों की ही क्या है, प्रदर्शन की भी कहीं ना कहीं कमी है। तो अब ये दायित्व बन जाता है कि इस प्रश्न को हम कैसे स्टार्ट करें, इसका मेन थीम क्या होना चाहिए। मैं आपसे बोल रहा हूं कि जब भी मैं प्रश्न यहाँ करा रहा हूं, अगर उसको एज इट इज भी लिख देंगे आप, एज इट इज ही लिखिएगा आप, और बस लेकिन इतना कष्ट करिएगा कि जो एक बार आपने यहाँ देख लिया उसको बाद में बिना देख के बिना देखे लिखिएगा, तो आपके दिमाग में थोड़े थोड़े आइडिया स्ट्रक्चर होना स्टार्टिंग हो जाएंगे। एज इट इज लिखने की प्रयास मत करना, कभी सोचो कि रटंती विद्या पे काम करना, उस पर कभी यूपीएससी भी काम नहीं कर रहा था, यहाँ कंसेप्ट पे काम होता है, राइट। तो यहाँ ये बोलने की प्रयास कर। अब हमें इसमें क्या चाहिए, यहाँ से हम लोग बात को स्टार्ट कर लेते हैं और मजा आपको आने वाला देखेगा। चलो, इस प्रश्न को करने के लिए हमारे पास कुछ एक रूपरेखा होना चाहिए कि मुझे इस प्रश्न में मांगा क्या गया, इसकी डिमांड क्या है। अगर आपने इसकी डिमांड को समझ लिया तो उसके अनुकूल प्रश्न को लिख सकते हैं। पहले आपको वेलफेयर स्कीम्स क्या होती हैं उसके बारे में बताना पड़ेगा कि कल्याणकारी योजनाएं क्या हैं।
नंबर टू, जो इसकी प्रभावहीनता है, जो असफलता है, उसके बारे में आपको बताना पड़ेगा कि ऐसे कौन-कौन से प्रभावहीनता हुए हैं जिनके कारण प्रशासनिक जो कमजोर तंत्र हो रहा है और ऊपर से जो लोग अवेयर हैं वो नहीं हो पा रहे हैं। उसके बाद इसमें और कुछ नहीं मांगा गया है, इसमें थोड़ा निष्कर्ष कंक्लूजन के बारे में बेहतर दे दीजिएगा, वो आपसे यहाँ कंक्लूजन की बात कर रहा है। इन तीन पॉइंट ऑफ व्यू से प्रश्न को लिखने का जब अभ्यास करेंगे तो मुझे ऐसा लगता है कि इस प्रश्न की जो डिमांड के अनुकूल आप प्रश्न को लिख पाएंगे। और यही यूपीएससी एस्पिरेंट का एक ड्रीम होता है कि हमें संक्षिप्त शब्दों में मैक्सिमम बातों तक एग्जाम तक पहुंचाने का जो दायित्व है वो एस्पिरेंट को दिया गया नहीं, बाकी दुनिया में डिबेट करने के लिए न्यूज़ चैनल भी काफ़ी पड़े हुए हैं। चलो अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसके इंट्रोडक्शन की बात करनी है। तो पहले तुम क्या बताओगे, पहले ये बताओगे कल्याणकारी वे योजनाएं होती हैं जिन्हें किसी व्यक्ति, समूह या समुदाय के लिए लक्षित तरीके से आवश्यक साधनों के लिए डिजाइन किया जाता है, है ना। बड़ा मजा आ जाएगा लिखने में। फिर लिखोगे यानी आमतौर पर जो एक कमजोर वर्ग बैठा हुआ है या कमजोर वर्ग या अंतिम पायदान पर जो बैठा हुआ है उसे क्या विकासनुमा एक ढांचे में लाने के लिए उसके लिए लक्षित चीजें बनाई जाती हैं, उन्हें विकासकारी या कल्याणकारी योजना कहा जाता है। तो यहाँ से एक प्रकार से आपके तीन चार पॉइंटों में चीज़ों को समझने का प्रयास करेंगे और मजा यहाँ से तब आएगा जब उसको सिस्टमेटिक तरीके से आप लिखेंगे कि तीन चार लाइनों में मैक्सिमम हमें आउटपुट अगर मिल जाए देखने के लिए तो फिर वहां से चीज़ें इवेलुएट हो जाएंगी। अब चलिए यहाँ से देखा जाए, हम लोग बात कर लेते हैं, आपको मजा आ जाएगा। कल्याणकारी योजनाएं ऐसी योजनाएं, यहां से स्टार्ट करें, कल्याणकारी ऐसी योजनाएं हैं जिन्हें व्यक्ति, समाज या समुदाय के लिए आवश्यक साधन उपलब्ध कराने के लिए तैयार या डिजाइन किया जाता है, तैयार किया जाता है। यानी कमजोर वर्ग एवं अंतिम पायदान पर बैठे व्यक्ति एवं समाज के लिए लक्षित होती हैं। लेकिन आमतौर पर देखा गया है देखा गया है कि प्रशासनिक तंत्र कमजोर होने एवं लक्षित ग्रुप का या लक्षित समूह की जागरूकता की कमी के कारण या कमी के कारण योजनाएं सही तरीके से या, या सही तरीके से कार्यान्वित नहीं हो पाती हैं। और फिर लिख दीजिएगा, जिसके कारण अधिकतम योजनाएं अपना लक्ष्य प्राप्त न करके लक्ष्य प्राप्त नहीं कर पाती हैं। इतना तुम दे देंगे तो उसको फिर क्या हो जाएगा, मजा सा आ जाएगा। हमने इस प्रश्न में क्या दिया, हमने इस प्रश्न में उसके अनुकूल हमने बहुत सारी बातों को संयोजित कर दिया। पहले ये बता दिया कि कल्याणकारी ऐसी योजनाएं हैं जिन्हें व्यक्ति के लिए भी, समाज के लिए भी या समुदाय के लिए भी आवश्यक जो साधन है। आवश्यक का मतलब ये नहीं कि भैया मैं एक गरीब व्यक्ति हूँ लेकिन मेरा मन कर रहा है कि मुझे बीएमडब्ल्यू चाहिए, उसको उपलब्ध सरकार नहीं करा पाएगी, वो एंजॉय का विषय है। मैं भैया गरीब व्यक्ति हूँ लेकिन मुझे दारू खा दारू पीने का मन कर रहा है, दारू की व्यवस्था नहीं कराएगी। बुनियादी ढांचा, आवश्यक तत्व जिसे कह सकते हैं, रोटी कपड़ा मकान, इन सब चीज़ों के बारे में बात कर सकते हैं। तो यहाँ उसको ये भी बता दिया आवश्यक उपलब्ध कराने के लिए तैयार किया जाता है। तो यानी कल्याणकारी वो योजनाएं हैं जो निचले पायदान पर बैठे व्यक्ति लेकर चलाई जाती हैं, जिनके उनका भी थोड़ा बहुत उद्धार हो सके। यानी कमजोर वर्ग अंतिम पायदान पर बैठे व्यक्तियों के लिए, समाज के लिए लक्षित की जाती है। यानी ये मैंने आपको डिफाइन कर दिया। उसके बाद लेकिन आमतौर पर देखा गया है कि प्रशासनिक तंत्र के कमजोर होने और लक्षित समूह के द्वारा जो जागरूकता की कमी है उसके कारण तो दोनों पॉइंट को रखा गया, इधर से भी कमजोरी है इधर से भी कमजोरी, दोनों ही लोग कमजोर होकर बैठे हुए हैं, यहाँ कार्यान्वित नहीं हो पाती हैं, जिसके कारण अधिकतर जो योजनाएं हैं वो ऐसे लक्षित प्राप्त नहीं करके असफल हो जाती हैं। इतना लिख देंगे तो उसको आप समझेंगे कि इंट्रोडक्शन में आपने बहुत जबरदस्त तरीके से उसको इंप्रेस कर दिया। First impression last impression, right. अब बात करते हैं प्रभावहीनता के जो बिल्कुल नीति है उसके बारे में कुछ इसको दे दीजिएगा, प्रभावहीनता कैसे कैसे हो रही है देखिएगा।
अगर आपको थोड़ा बहुत भी लाभान्वित हो पा रहे हो मेरी सीरीज से, ये सीरीज चलाना चाहते हैं आप कंटिन्यू, तो आपका दायित्व बनता है एक कमेंट कर दीजिएगा, थोड़ा एक शेयर भी कर दीजिएगा और कोशिश करो सब्सक्राइब भी करा दीजिएगा, तो ये आपके लिए क्या होगी, एक दक्षिणा होगी। अब देखिएगा प्रभावहीनता की बात करें, नहीं इतनी मोटी मोटी फीस जमा करने के बाद भी ध्यान रखना ये चीज़ें नहीं मिलती, मैं चैलेंज कर रहा हूँ इस चीज़ का। वही मिलेंगे जिन लोगों ने टेस्ट सीरीज, तुम जाओगे बड़े बड़े वहाँ गोदामों में तो वहाँ उनका बैकग्राउंड ही नहीं है टेस्ट सीरीज बनाने का, मेंस के पेपर लिखने का, और वो लोग टेस्ट चेक कर रहे हैं मेंस की कॉपियाँ। यही मैंने देखा है आज का। देखो अब यहाँ से प्रभावहीनता के बारे में बड़े मोहब्बत के साथ कुछ चीज़ें सजा दो, कम से कम छः सात आठ पॉइंट लिखिएगा पहले। क्या राष्ट्रीय स्तर पर, क्या राज्य स्तर पर, क्या स्थानीय स्तर पर जो प्रशासनिक योजना का ढांचा डिजाइन किया गया है वो स्पेशल किस चीज़ को कोऑर्डिनेट किया जाता है? अब तुमसे कोई पूछे भैया लेखपाल के कौन कौन से काम होते हैं, बोलेंगे सर सारे काम उसके होते हैं। तहसीलदार के कौन कौन से काम होते हैं, सारे काम उसी के होते हैं। या उसको निगरानी करने के लिए एसडीएम को रखा गया तो एसडीएम के कितने काम होते हैं, सोचिए कैसे होगा ये सफलता। तो जब तक निगरानी करने के लिए एक ढांचागत तैयारी नहीं की जाएगी भैया वो चीज़ें कहाँ तक पहुँच रही हैं कहाँ तक नहीं पहुँच रही हैं, तो फायदा कैसे होगा। तो यहाँ पहला पॉइंट यही लिखेगा कि राष्ट्रीय, राज्य एवं स्थानीय स्तर पर सफल या योजना को कार्यान्वयन करने के लिए, योजना को कार्यान्वयन करने के लिए नीतिगत एवं निगरानी तंत्र की कमी है। सबसे जबरदस्त पॉइंट आपको ये लगेगा देखने में, क्योंकि यहाँ एक प्रकार से कह सकते हैं कि यहाँ अगर निगरानी तंत्र की कमी होगी तो भैया कैसे चीजें समझ पाएंगे, कहाँ किसको पहुंचाना है, कैसे बताना है। और सबसे बड़ी जो कमी है भारत के अंतर्गत, जो सेकंड पॉइंट की निकल के आती है, हमारे पास संसाधनों की भी कमी है कि पहुंचाना किस माध्यम से कैसे पहुंचाना है। तो यानी संसाधन की भी कमी है, रिसोर्स की भी हमारे पास कमी है। उसके बाद या संसाधन के बाद हमारे पास डाटा की भी कमी है, डाटाबेस संसाधन की भी कमी है। जन जनगणना जनसंख्या क्यों की जाती है, यही जानने के लिए लोग कितने रहते हैं, ऐसा तो है। उसके साथ साथ ये भी जानने के लिए आप देख पाते होंगे इस समय जनगणना जब काउंटिंग होती है तो उनतीस पॉइंट रखे जाते हैं, कितने घर में कितनी बाइसिकल है, मकान कैसा है, नल कैसा है, ये सारी व्यवस्था क्यों किया, डाटा को इकट्ठा करने के लिए। तो जरूरत है कि इंडिया आज तक अपने पिछहत्तर साल के बाद डाटा इकट्ठा नहीं कर पाया कि मुझे पहुंचना कहां तक। सौभाग्य का विषय है ये भी हमारे देश के अंतर्गत कि हम नहीं कर पाते। दूसरी बात, जब भी नीति निर्माण की जाती है तो पॉलिटिकल चीजों को देख के की जाती है, तो वहां पे खराब नीति निर्माण भी कभी-कभी असफल होने की नीति है। तो खराब नीति निर्माण होना भी कहीं ना कहीं समस्या कारण है। एक बार कि खराब जो नीति है वो निर्माण होने के कारण भी वहाँ से समस्या कारण है। उसके बाद आगे जाएंगे तो संसाधनों की खरीद करना भी एक समस्या हो चुका है देश के लिए। भैया वो देश चलाने के लिए संसाधन चाहिए, संसाधन की क्या है, यहाँ पे खरीद में क्या होती है, कभी कभी देरी होती है, आपने देखा होगा। तो सरकार ये तो है नहीं उसके पास बहुत सारी लैंड पड़ा हुआ है, वहाँ पे गेहूं पैदा कर रही है, तो पाँच किलो गेहूं लेने के लिए पहले वहाँ से बड़े बड़े जो साहूकार लोग बैठे हुए उनसे लेवी लगा के मंडियों में लगा के वहाँ से गेहूं इकट्ठा करती है, फिर उन गरीबों को पाँच पाँच किलो गेहूं दान करने का काम करती है। इससे क्या हो रहा है, खरीद में भी देरी होती है, तो यहाँ पे वो योजना लक्षित समय तक नहीं पहुँच पाती है। उसके बाद जो हमें बांटना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो यहाँ वितरण तंत्र में क्या है, वितरण तंत्र में बहुत सारी खामियां हैं। इसको लिखो, खुल के लिख सकते हैं। जैसे क्या खामियां हैं, जो वितरण तंत्र है वो बेहतर नहीं है, यानी हमें किस तरीके के मानक रखना है, उसका ढांचा क्या होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि अगर गांव में किसी को अगर मान लीजिएगा पाँच किलो गेहूं मिल रहा है, तो वहाँ पे जो बीपीएल एपीएल कार्ड जो बने हुए हैं वहाँ राजनीतिक चीज़ें इन्वॉल्व हो जाती हैं, और होने की वजह से एक गरीब जो है, अब तुम गांव में जाओगे, मनरेगा मनरेगा के लिए जॉब कार्ड बनते हैं, जॉब कार्ड किसके बन रहे हैं, जो प्रधान का चहेता होगा। अब किसी सौभाग्य से किसी दूसरे व्यक्ति ने किसी और के पास प्रधानी में वोट डाल दिया तो साला उसकी हम जीवन भर पाँच साल उसका उसके लिए काम करेगा ही नहीं प्रधान। इसका मतलब क्या है कि लक्षित तक हम लोग नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो वितरण तंत्र में खामियां होने की वजह से हमारे इस सिस्टमेटिक असफलताओं का सामना करना पड़ रहा है। और दूसरी बात, हम समय समय पर क्या आते हैं, देखिए और भी इसमें लिखिएगा कि किसी भी नीति निर्माण का एक समय सीमा तय की नहीं की जाती है, समय सीमा तय नहीं की जाती है। यानी आपसे मोदी जी ने कह दिया कि भैया विकास होगा, होगा, अभी कब होगा ये नहीं बताया था आपसे। या बहुत सारी ऐसी योजनाएं, गरीबी हटाएंगे, बेरोजगारी हटाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, यहाँ समय सीमा नहीं की जाती है। तो यहाँ इस वजह से भी क्या होता है, हम उसको पेंडिंग में डाल देते हैं। स्वच्छता करेंगे, स्वच्छता का दो हज़ार बाईस में करेंगे, बाईस निकल गया, स्वच्छता का नाम ही नहीं है। स्वच्छता कहते किसे हैं? स्वच्छता का मतलब जब तक मस्तिष्क स्वस्थ नहीं होगा तब तक शरीर स्वस्थ होने का कोई या बाकी चीज़ें स्वस्थ होने का कोई फायदा नहीं है। फिर हमारे पास यहाँ पे समय समय पर जिसको हम लोग कहते हैं परीक्षण करना, तो परीक्षण करने की रणनीति हमारे पास जबरदस्त नहीं है। एग्जाम्पल समझिएगा, आप पढ़ाई कर रहे हैं, आपने प्रीलिम्स की तैयारी कर लिया, मेंस की तैयारी कर लिया, इंटरव्यू की तैयारी कर लिया, लेकिन आप अभी यही नहीं समझ पाए कि मेरा वीक एरिया क्या है। तो ऐसी योजनाएं कहाँ तक पहुंची हैं, कहाँ तक अभी रहा है, उसमें कितना काम करना है, यहाँ परीक्षण तंत्र की बहुत सारी खामियां हैं। जैसे एग्जाम्पल समझिएगा, जब एक सरकारी स्कूल में टीचर बन जाता है तो वो तो भैया राम भरोसे हो गया कि सरकार भैया हम हमें जीवन भर खिलाएगी, पेंशन भी देगी और हमारे बच्चों को भी पढ़ाएगी और हमको भी भैया जीवन भर वो ये सब चीज़ देती रहेगी। क्या एक बार सेटल होने से अब मान लो अगर इसका परीक्षण होना स्टार्ट कर दे कि भैया हर एक साल में या दो साल में तीन साल में तुम्हें एक ऐसा टेस्ट देना पड़ेगा या उसके कुछ मानक रखिएगा, उस मानक के अनुकूल अगर आप रहेंगे तो आगे बढ़ेंगे, नहीं तो वहां खत्म हो जाएगा। तो इससे क्या होगा, वो जीवन में स्ट्रगल करेगा, यानी उस फील्ड में क्या करेगा, मेहनत करेगा। तो सरकार के कुछ मानक तय होने चाहिए जिससे यहाँ पे परीक्षण भी किया जा सके, नहीं तो फिर वही वाली बात चलती रहेगी, जैसे प्रधान कह रहा है वैसे योजना इंप्लीमेंट होती रहेंगी। सड़कें की जगह वहाँ पे फिर मंदिर बनेगा, मंदिर की जगह वहाँ पे नालियाँ बनेंगी, नाली की जगह कुछ और बनेगा, लेकिन शिक्षा पे कभी काम नहीं होगा।
तो यहाँ योजनाओं का जो सिस्टमेटिक ढांचा है वो भी कहीं ना कहीं इसको व्यवस्थित कर देता था। ये कुछ पॉइंट अगर आप लिख देंगे तो उसको लगेगा कि हाँ भाई इसके पास कुछ जो स्ट्रक्चर है प्रश्न को लिखने का बड़ा मजबूत है, क्योंकि वो कुछ सिखाया है किसने, वो मैंने सिखाया है ना, आपने सीखा है। तो इस प्रणाली को बिल्ड करिएगा जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। अगला पॉइंट अगर हम निष्कर्ष की बात करें, देखिएगा बड़ी बड़ी बातें करने से तो कुछ होता नहीं है, बड़े बड़े काम करने से कुछ होता है। तो नीति निर्माण करते समय अगर हम कितना ही बड़े नीति निर्माण कर लें, लेकिन उसकी गुणवत्ता या जवाबदेही या पारदर्शिता के तहत वो इंप्लीमेंट नहीं होगी, तो आप समझ सकते हैं उसका कोई फायदा होगा। इसका मतलब ये रहा कि नीति निर्माण हम कर रहे हैं कि गांव, गांव का विकास करेंगे, तो गांव के विकास की तो हम बात करें, लेकिन गांव के विकास की योजना भी चला दी, लेकिन वो योजना इंप्लीमेंट नहीं हो पा रही है, तो उसके लक्षित लोगों को लाभ नहीं पहुंच पा रहा है, तो फायदा क्या चलाने का। इसका मतलब ये रहा कि आपको दोनों चीज़ों को बैलेंस करना पड़ेगा, नीति भी बेस्ट बनानी पड़ेगी, इंप्लीमेंट भी बेस्ट बतानी करानी पड़ेगी। दोनों जब बेस्ट हो जाएंगे तो क्या होगा, एक तरीके से लोग जहां तक पहुंचनी थी योजनाएं वहां तक पहुंच जाएंगी और वहां से उनका विकास होगा, तो एक देश का विकास होगा। तो यहीं से लिखना स्टार्ट कर दिएगा कि नीतिगत ढांचे को, नीतिगत ढांचे को गुणवत्ता अनुकूल बनाते हुए प्रशासनिक तंत्र की खामियों को दूर करके लक्षित समूह को जागरूकता के उपरांत या जागरूक उपरांत योजनाओं को, योजना एवं कार्यक्रमों को सफल बनाया जा सकता है, जो एक राष्ट्र निर्माण में बेहतर कदम होगा। इतना आप उसको दे देंगे ना, वो कहेगा भैया राम राम, तुमसे हम जीत नहीं सकते। तो दोस्तों ये सीरीज आपको कैसी लग रही है, यदि आप इससे थोड़ा बहुत भी लाभान्वित हो पा रहे हो तो मेरे दिल की थोड़ी सी निकलने वाली तरंगों को थोड़ा सहानुभूति दीजिएगा, थोड़ा बताइएगा कि हाँ सर मैं आपके साथ जो कर पा रहा हूँ, मैं अपना बहुमूल्य समय निकाल कर आपके चरणों में न्यौछावर करता हूँ, तो उसकी भी आपकी कदर होती है कि आप भी अपने आप को कहीं ना कहीं एक परसेंट उसको रिटर्न करें। प्यार कहते किसे हैं? प्यार एक तरफ से प्यार नहीं होता है, प्यार दोनों तरफ से होता है। यदि मैं आपको कुछ प्यार दे पा रहा हूँ इस तरीके से, तो आपका भी दायित्व बनता है कि आप भी कहीं ना कहीं मेरी कही हुई बातों को अपने अंदर ग्रहण करें और उसके बाद कहीं ना कहीं जो मैं बोल रहा हूँ उसको एक बार इंप्लीमेंट करें। तो दोस्तों ये सीरीज चलती रहेगी और कोशिश ये है कि कल मैं एक लाइव लेके आ रहा हूँ सेशन, उसमें जानेंगे, ओपनली डिस्कशन रहेगा, बच्चों के डाउट्स क्या हैं, क्वेश्चन कैसे लिखना चाहिए। फिर उसके बाद जो सीरीज है ये वाली, आप चाहते हैं इसको लाइव लेना कि मैं आपके कमेंट के माध्यम से रिप्लाई भी कर सकूं, तो फिर ये सीरीज को भी हम लाइव कर लेंगे, टाइम नोट कर लेंगे, पर डे आएंगे, पर डे इवनिंग में चाहते हैं, मॉर्निंग चाहते हैं, कब चाहते हैं, कमेंट करके बताइएगा। और साथ ही सभी लोग जो लगता है कि हाँ इससे लाभान्वित हो पा रहे हो, सभी लोग अपने स्टेटस पर लगाइएगा, इसको शेयर करिए सोशल मीडिया पे और बताइएगा कि मेंस का आंसर ऐसे लिखना होता है। जो मोटी मोटी फीस लेने के बाद भी मेंस का आंसर लिखा नहीं पाते हैं, वो जो पेड़ जो यहाँ से उनके पत्ते सूख चुके हैं वो भी आज के समय मार्केट में पैर मार रहे हैं। इसका मतलब समझ रहे हो ना मैंने क्या बोला, कि जिनको यही नहीं पता, जो यहाँ ओल्ड हो चुके हैं और वो गोल्ड की तरफ कन्वर्ट हो चुके हैं, उनके साथ में कुछ नहीं है। अब सोचो एक आदमी सत्तर साल का व्यक्ति जो है NCERT पढ़ने का प्रयास करेगा वर्तमान में, एक सत्तर साल का व्यक्ति किताब पढ़ने का प्रयास करेगा वर्तमान में, उसकी जो पहले परंपराओं में नोट्स बन चुके होंगे उन्हीं के अनुकूल आपको पढ़ाएगा, उन्हीं के उन्हीं उनके उन्हीं के दिमाग होगा। कहा जाता है ना, अनुभव सिर्फ क्या होता है उम्र से आता है, लेकिन नॉलेज जो है वो पढ़ने से आती है आज भी। तो इसलिए यदि आपको लगता है लाभान्वित हो पा रहे हो तो कमेंट करके बताइएगा, लाइव चाहते हो कमेंट करके बताइएगा। कल मैं लाइव आ रहा हूँ, टाइमिंग नोट कर दूंगा आपको मैं, और लाइव जो है बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपके सामने हम लोग करेंगे, तो सब लोग जुड़ने का प्रयास करना, एक दूसरे शेयर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। All the best, love you all.